Hello friends, Barbie village lifestyle में आप सभी का स्वागत है।
Good morning teacher.
Good morning students, मेरी तरफ से आप सभी को मैथ्स के एग्जाम के लिए all the best.
Thank you madam.
बच्चों, आप सब पेपर के लिए रेडी तो हो ना?
यस मैडम, हम एग्जाम के लिए बिल्कुल रेडी हैं मैडम। देखिए मैं तो अपना बैग भी नहीं लेकर लाई हूँ, सिर्फ पेन लेकर लाई हूँ।
वेरी गुड पूनम, बहुत बढ़िया। और हाँ, सभी बच्चे कान खोलकर मेरी बात सुन ले, कोई भी बच्चा चीटिंग नहीं करेगा। और हाँ, अगर कोई भी बच्चा चीटिंग करते हुए पकड़ा गया तो उसको सीधा फेल कर दिया जाएगा। सब अच्छे से समझ गए ना?
Yes madam.
बच्चों, आप सबके एग्जाम पेपर आ चुके हैं। पहले सब अटेंडेंस देंगे, फिर मैं पेपर बांटना शुरू करती हूँ। Poonam, Ravya, Raisha, Simmi,
Present ma'am. Yes teacher. Yes madam. Yes madam. अरे जल्दी चलाते हो, मेरा तो स्कूल बहुत दूर है। चलो आखिरकार मैं स्कूल पहुंच ही गई। अरे आज मुझे कितनी ज़्यादा खुजली हो रही है, मैं पेपर कैसे दूंगी? वैसे टेंशन की तो कोई बात ही नहीं है, मेरी बहन तो चीटिंग देने आएगी। अरे मेरी स्कूटी का ब्रेक कैसे फेल हो गया?
थैंक गॉड, मैं तो बाल बाल बच गई, उस दिन की तरह नहीं गिरी।
लेकिन मैडम मैं तो गिर गई ना।
सोनम, तुम्हारे दिमाग का स्क्रू थोड़ा ढीला है क्या? तुमने पागलों की तरह स्कूटी क्लास में क्यों घुसाई? अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता तो?
अरे मैडम मुझे उठा तो रही नहीं और आते चिल्लाना शुरू कर दिया। लो मैं खुद ही खड़ी हो गई। दौलत चौलत क्या करनी, तेरे प्यार का चाला काफी है। दौलत चौलत क्या करनी, तेरे प्यार का चाला काफी है।
सोनम बिल्कुल चुप हो जाओ, अगर तुमने एक भी शब्द मुंह से निकाला तो क्लास से बाहर निकाल दूंगी।
अरे मैडम आप तो गुस्सा कर रही हैं, मैं तो पेपर स्टार्ट होने से पहले सबका मूड फ्रेश कर रही थी।
तुम्हें किसी का मूड फ्रेश करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें देख के तो ऐसा लगता है तुम दिन रात रील में घुसी रहती हो। भगवान ही जाने तुम पेपर कैसे दे पाओगी। जाओ अपनी सीट पर जाकर बैठो, पेपर का टाइम हो गया है। बदतमीज लड़की, पेपर के दिन भी तुम्हें मजाक सूझ रहा है।
ठीक है मैडम, आप गुस्सा मत कीजिए, मैं सीट पर जा रही हूँ।
अरे सोनम, पहले अपनी स्कूटी बाहर खड़ी करके आओ।
अरे मैडम आपका ही समझ नहीं आता, कभी कुछ कहती हैं कभी कुछ कहती हैं, ढंग से एक बात बोल नहीं सकती है क्या? ठीक है मैडम, मैं अपनी स्कूटी बाहर खड़ी करके आती हूँ। सही कहा है किसी ने, सबको अपना बहुत कुछ उठाना पड़ता है, कोई किसी की मदद के लिए नहीं आता। चलो मैंने स्कूटी तो पार्क कर दी, अब जल्दी से क्लास में जाती हूँ वरना मैडम पेपर बांट देंगी।
और फिर सोनम स्कूटी खड़ी कर कर क्लास में चली जाती है। चलो अब तो सोनम भी आ ही गई है, अब पेपर बांटना स्टार्ट कर देती हूँ। और फिर तभी क्लास में कोमल मैडम आ जाती हैं। लता मैडम, ये क्या, टाइम तो कब का हो गया है, पेपर आपने अभी तक नहीं बांटे क्या बच्चों को? कोमल मैडम, अब आप आ ही गई हैं तो मेरी मदद ही करवा दीजिए। ओके लता मैडम, मैं भी पेपर बंटवा देती हूँ आपके साथ। सबसे पहले सारे बच्चे अपने बैग नीचे रख दो।
अरे वाह कितना अच्छा हुआ, मैं तो बैग लेकर ही नहीं आई। अरे अब मेरा मैथ का पेपर कैसे जाएगा, मेरा चीटिंग लाने का तो कोई फायदा ही नहीं हुआ। अरे मैथ के पेपर में तो मेरा दिमाग ही घूम जाता है और मैडम तो बैग भी लगवा रही है। अरे अब मैं पेपर कैसे दूंगी, मैं तो चीटिंग के चाले ही स्कूल आई थी, पता नहीं पेपर कैसे जाएगा। चलो मैंने स्कूटी तो पार्क कर दी, अब जल्दी से बैग भी बाहर रख देती हूँ क्योंकि मेरे बैग के अंदर तो चीटिंग है ही नहीं।
cheating तो मेरी बहन ही लेकर लाएगी, बैग ले जाने से कोई फायदा भी नहीं है।
सभी बच्चे अपनी अपनी सीट पर जल्दी से बैठ जाओ, मैं और कोमल मैडम पेपर बांट रहे हैं। और इधर सारे बच्चे बैग रखकर अपनी अपनी सीट पर जाकर बैठ जाते हैं।
Thank God, अच्छा हुआ मेरी मम्मी ने रात को पढ़ाया था, math ka paper तो बहुत हार्ड होता है वैसे भी।
पूनम, ये लो सोनम तुम्हारा पेपर, ये लो रायशा, ये लो राविया तुम्हारा पेपर, और ये लो बेटा तुम्हारा पेपर, ये लो सपना तुम्हारा पेपर। और यहाँ लता मैडम सभी बच्चों को math ke paper बांट देती हैं। सभी बच्चों को पेपर मिल गए हैं ना? Yes madam. तो फिर सभी बच्चे जल्दी से पेपर लिखना स्टार्ट कर दो। लता मैडम आपने तो मैथ्स के पेपर बहुत ही ज्यादा हार्ड बनाया, ना जाने बच्चे पेपर कैसे देंगे।
अरे वो ये पेपर तो बहुत ही ज़्यादा इजी है, मैं तो जल्दी जल्दी करती हूँ। सबसे पहले हम फोर में टू प्लस कर लेंगे। फोर और टू कितना होता है? One two three four five six, यहाँ पर सिक्स लिखेंगे। और अब सिक्स और टू को प्लस कर लेंगे। सिक्स में टू प्लस कर लेंगे तो एट होगा, यहाँ पर हम एट लिखेंगे। अब हम फाइव और टू को प्लस कर लेंगे, फाइव सिक्स सेवन, यहाँ पे हम सेवन लिखेंगे। अब सिक्स और फोर मम्मा ने सिखाया था, सिक्स में फोर प्लस कर लेंगे, six seven eight nine ten, ten लिखेंगे। नहीं टेन तो पूरा नहीं आएगा, वन हम ऊपर लिखेंगे। थ्री फोर फाइव, फाइव हो जाएगा, इसको हम यहाँ पे फाइव लिख देंगे। प्लस तो मैंने कर लिया है, अब मैं माइनस वाले कर लूंगी। सेवन में से फाइव गए, कितने बचे कितने बचे? हाँ टू बचेंगे, यहाँ पर हम टू लिखेंगे। और अब ऐसे ही हम नाइन में से फाइव माइनस कर लेंगे, five six seven eight nine, four line फालतू है तो हम यहाँ पर फोर लिखेंगे। तो बहुत ही ज्यादा इजी है, मैंने तो आगे का पेपर कर भी लिया। चलो प्लस के तो मैंने कर लिए, अब जल्दी से माइनस के भी कर लेती हूँ। फोर में से थ्री गए तो कितने बचेंगे? एक बचेगा। और सिक्स में से फाइव गए तो फाइव सिक्स, एक ही बचेगा इसमें से भी। एट में से सिक्स जाएंगे तो कितना बचेगा? शायद एक ही बचेगा, मुझे कंफ्यूजन हो रही है। दो बचेगा एक बचेगा, दो लिख देते हैं, बाकी बताएंगे बाद में, देखते हैं क्या होता है। अरे वाह, अच्छा हुआ मेरी मम्मी ने रात को मुझे प्रैक्टिस करवा दिया था। मुझे तो चाले आंसर आते हैं, बस कुछ कुछ ही है जो नहीं आते हैं। जो जो सवाल मुझे आते हैं ना जल्दी से लिख लेती हूँ आंसर। चलो जो जो आते थे वो तो कर लिए है मैंने, बाकी पूनम से पूछ लूंगी। अरे ये क्या, मुझे तो एक भी सवाल समझ नहीं आ रहा है। Math ka paper तो बहुत ही ज्यादा आ रहा है, मुझे तो एक भी सवाल नहीं आ रहा है, मैं क्या करूं? अरे मेरी बहन मोनू कहाँ ले गई तुम, अभी तक नहीं आई?
सभी बच्चे पेपर अच्छे से कर तो रहे हैं ना? पेपर ज्यादा हार्ड तो नहीं है?
यस मैडम, हम तो पेपर अच्छे से कर रहे हैं, बहुत इजी पेपर बनाया है आपने तो, मेरा तो आगे वाले हो भी गया।
कोमल मैडम मैं इस क्लास को देख रही हूँ, आप जाके जल्दी से दूसरी क्लास में पेपर बांटाइए।
ओके मैडम, मैं जल्दी से बांट कर आती हूँ। अरे वाह, सब बच्चे कितने अच्छे से पेपर कर रहे हैं, कोई शोर भी नहीं कर रहा है आज तो। चलो जब तक बच्चे अपना अपना पेपर कर रहे हैं मैं थोड़ा सा आराम कर लेती हूँ। और इधर लता मैडम आराम करते करते चेयर पर सो जाती हैं।
अरे मेरा तो आगे का पेपर हो भी गया, अब जल्दी से पीछे का कर लेती हूँ। अरे पूनम का तो आगे का पेपर हो भी गया, अब जल्दी से उसका ही देख के कर लेती हूँ। अरे पूनम तुमने पेपर क्यों पलटनी, हमें भी करने दो भाई प्लीज। मेरी प्यारी बहन मुझे पेपर दिखा दो ना, तुम तो मेरी बहुत अच्छी बहन हो ना। अरे बहन प्लीज थोड़ा सा मुझको भी बता देना प्लीज पूनम, बता देना, मेरा कुछ भी पेपर नहीं हुआ है, प्लीज प्लीज बता देना। ए बहन, ए बहन बता देना। देखो ना मेरा एक भी क्वेश्चन नहीं हुआ और टाइम भी बीता जा रहा है। ए बहन, ए बहन बता देना, ए बहन। चोली चिम्मी मैं तुम्हें पेपर नहीं बता सकती, तुम्हें याद है ना मम्मी ने क्या कहा था कि अपना अपना पेपर खुद से लिखना और चीटिंग मत करना। शोली मैं इसलिए तुम्हें बता नहीं सकती। और चिम्मी वैसे भी तुम तो इंटेलिजेंट लड़की हो, तुम्हारे पापा ही तो कहते हैं सबसे। अरे पूनम तुम मेरे पापा की बात पर क्यों जा रही हो, पापा तो ऐसे ही कहते रहते हैं। प्लीज बहन बता देना, तू तो जानती है ना मैं कैसी हूँ पढ़ने में, प्लीज बहन बता देना।
अरे बच्चों तुम दोनों पूनम के पास क्या कर रहे हो, जाओ अपनी सीट पर जाके बैठो। लता मैडम क्लास के बाहर बहुत ही ज्यादा शोर आ रहा था, मैंने सोचा बच्चे बातें कर रहे हैं, लेकिन यहाँ तो ये चीटिंग के लिए खड़े हुए हैं। जाओ तुम दोनों सीट पर जाकर बैठो। मैडम सो क्या गई, तुम तो आराम से चीटिंग ही करने आ गए इसके पास।
अरे ये क्या लता मैडम तो जाग गई और कोमल मैडम भी आ गई।
मैंने पेपर स्टार्ट होने से पहले ही कहा था कि कोई भी बच्चा चीटिंग नहीं करेगा।
अरे मुझे इस क्वेश्चन में तो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन हो रही है, चलो पूनम से जाके पूछती हूँ। धीरे से बोलती हूँ कोई सुन ना ले। पूनम, ओ पूनम, पूनम। अरे सपना की बच्ची पूनम को काय को आवाज दे रही है, जो पूछना है मुझसे पूछो ना। <laughs> अरे चिमकांडी तुमसे क्या पूछो, तुम्हें तो खुद ही पेपर करना नहीं आला, एक भी क्वेश्चन तो हुआ नहीं अब तक, मुझे बताएंगी मैडम। <laughs> अरे सपना की बच्ची चिमकांडी किसको बोल रही हो तुम?
अरे सोनम और सपना तुम दोनों मेरे सामने बातें क्यों कर रही हो, शर्म नहीं है तुम्हें जरा सी भी?
मैडम हम तो बातें कर रहे हैं, आपको शर्म नहीं आती, क्लास में आके सो जाती हो, पैसे काय के लेती हो आप?
सोनम पेपर हो जाने तो तुम्हें तो मैं कल की क्लास में बताती हूँ, बहुत ही बदतमीज हो गई हो तुम।
अरे मुझे तो बहुत ही ज्यादा खुजली हो रही है, कैसे खुजाऊं, बहुत ही तेज खुजली हो रही है। अरे सपना मेरी दोस्त थोड़ा सा खुजा देना, मेरी बहुत ही तेज खुजली हो रही है। अरे चिमकांडी मैं अपना पेपर कर लूँ या तुम्हारी पीठ खुजाऊं, वैसे भी टाइम बीता जा रहा है।
सोनम क्या तुम्हें ज्यादा ही खुजली हो रही है? आओ सोनम मैं तुम्हारी अच्छे से पीठ खुजा देती हूँ।
लता मैडम सच में आप मेरी पीठ खुजाएंगे? अरे वाह ये कबल तो पेपर में छपनी चाहिए कि एक टीचर ने खुजाई स्टूडेंट की पीठ। वाह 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 क्या न्यूज है, breaking news, breaking news. Okay madam मैं आपको आज्ञा देती हूँ, आप खुजा दो मेरी पीठ।
हाँ रुको सोनम अभी अच्छे से खुजाती हूँ। कहाँ हो रही है खुजली बताओ बताओ, और अच्छे से खुजाती हूँ तुम्हारी, अच्छे से जाएगी फिर खुजली।
अरे लता मैडम आप ये क्या कर रही हैं? अरे मेरी पीठ, शोली लता मैडम, शोली शोली।
अब हो गई ना तुम्हारी खुजली खत्म सोनम, अब चुपचाप जाकर पेपर लिखो।
लता मैडम जब आपको खुजाना ही नहीं था तो बोल देती, सच में खुजली के साथ साथ दर्द भी हो रहा है।
अरे मेरी दोस्त तुम यहीं पर लुको, मैं सोनम को जल्दी से चीटिंग देकर आती हूँ। और फिर तभी सोनम की बहन क्लास में जाने लगती है।
अरे मेरी बहन देख, मैं तेरे लिए खुजली का पाउडर ले आई हूँ।
अरे भूत भूत भूत, कहाँ भागू, इधर भागू या उधर भागू, भूत भूत भूत, ओ my God भूत।
अरे मैडम ऐसे मत बोलिए, ये मेरी बहन है, वो मेरे को ना बहुत ही ज्यादा खुजली हो रही है ना, इसलिए वो मेरे लिए पाउडर लेकर आई है।
सोनम तुम्हारी बहन के चेहरे पर ये क्या हो गया है और तुम्हारी इतनी ज्यादा खुजली क्यों हो रही है?
मैडम आप फिर सुनिए मेरी लंबी कहानी मेरी जुबानी। हम दोनों बहनों को होली वाले दिन किसी ने खुजली वाला कलर लगा दिया था और फिर जब से मैडम हम दोनों बहनों की खुजली ठीक नहीं हुई है, अब जल्दी से ठीक हो जाएगी, अच्छा वाला पाउडर लाई है मेरी बहन। खुशियाँ मनाओ खुशियाँ मनाओ। और फिर मैडम हम दोनों फिर से सुकून की जिंदगी जिएंगे।
हे भगवान, पता नहीं सोनम और इसकी बहन कौन से ग्रह से आए हैं, मुझे तो ये दोनों एलियंस ही लगते हैं। सोनम की सिस्टर, तुम जल्दी से सोनम को पाउडर देके यहाँ से जा सकती हो।
ये लो मेरी प्यारी बहन, ये पाउडर बहुत ही ज्यादा अच्छा है, इस पाउडर को लगाने से खुजली कम हो जाएगी। और हाँ अच्छे से लगाना ये वाला पाउडर। अरे वाह दीदी, आप कितनी अच्छी बहन है, आप मेरे लिए इतनी दूर से पाउडर लेकर आ गई। एक और जालो में मेरी बहन आए। दीदी ये पाउडर मुझे दे दो अब। ये लो सोनम, अच्छे से लगाना पाउडर, मैं जाती हूँ अब। Bye Sonam, all the best paper के लिए। अरे मेरी बहन तो चीटिंग ले आई, लेकिन मैडम तो यहीं पर बैठी हुई है, मैं चीटिंग कैसे कर लूंगी। चलो एक काम करती हूँ, लता मैडम को झूठ बोल देती हूँ कि कोमल मैडम आपको बाहर बुला लेंगे, फिर मैं अचानक से चीटिंग कर पाऊंगी। ये अच्छा आइडिया है। मैडम मैडम आपको ना कोमल मैडम ऑफिस में बुला रही है, बहुत जरूरी काम है आपसे।
अच्छा सोनम मैं जाती हूँ, और हाँ मैं सबसे बोल के जा रही हूँ कोई भी बच्चा चीटिंग नहीं करेगा। मैं अभी आती हूँ थोड़ी देर में। और हाँ सोनम, तुम किसी को परेशान मत करना और कोई भी बच्चा अपनी सीट से नहीं उठेगा।
दोस्तों ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें एंड ऐसे ही हमारे चैनल पर बने रहें। Thanks for watching this video.